मंग ये वीरे, मुझे कहानी सुने बिना नीन नहीं आते मैं कहानी सुनाओंगा तो सोजाएगी ये ना कहानी है अंगरेजी राज के उस वक्त की जब सब लोग उनके खिलाफ एक जुठ हो रहे थे सिवाए एक शक्स के क्यूंकि उसको लगता था कि अंगरेज भुरे नहीं है उसका नाम था मंगा घर के किसी स्याने आद्मी को बुला लो स्याने यह जी मैं वो तो उस दिन ऐसी मच्चों के साथ थोड़ा हो जिंदगी की हर दौड में अबब परिवार का सबसे लाइक लाड़ला दादी केती है इससे शफा चली जाती है क्या तुमिन उक्री कर रहा हो गए बंदूग मिलेगी जी तो धंडा बगएड़ा सच धजबन ठन चले किधर बदली हुई है कैसे आज ये नजर अपनी ही दुनिया का राजकुमार था वो और एक दिन उससे अपनी राजकुमारी भी मिल गई राजकुमारी गॉट सर्गी तुछे कानी सुनी है चुपचप सुन आपके गाव में दिल लग गया जी राज आती लड़कियों को ना रोपने से सार फट जाते हैं नकुगडाई है वे मार रहा है कानी राजकुमारी ने शुरू किये तो उसे ही कातम करनी चाहिए मैं अपनी पोती का रिष्टा एक अंग्रेज के नौकर से कर दू नहीं जी अपको गलत फैमी हुई है जी अंग्रेज बुरे लोग नहीं है कानी जी ने कहा है कानून से बढ़कर कुछ नहीं होता है कानून से बढ़काजा होता है लाला जी सारा कुशूर मंगे का है बहुत बुरा किया मंगे ने मैं मंगे मनी शच्टू। दोका दिया उसने हमको! तुझे के लगता है? तुम लोग की तकलीफ का हसास नहीं है? अगर तुझे तकलीफ का हसास था नहीं? तो अगनेजों के ताल बेना चाड़ता तू? तुब बड़ा मतलब ही निकला मंगे हैं सिर्फ अपने बारे में सोचा। तू सच में फिरंगी होके रहें वक्त आगया ही रे जैसे कुछ तैसा दिखाने का अगना! हग की खातर लड़ जा तू अपनी जिद में घर जा तू हग की खातर लड़ जा तू अपनी जिद में अड़ जा तू तू संचा जंगी, नहीं फिरंगी, तू नहीं फिरंगी तू संचा जंगी, नहीं फिरंगी, नहीं फिरंगी फिरंगी को राजकुमारी नहीं मिलेगी तू नो जारा दादीना बनू, मैंने नहीं सुनानी तरको कहानी कहानी आगे तुझे खुद नी आती और मुझे सुना रहे